Friends, welcome to my YouTube channel A to Z classes by Gaurav sir. हम लोग era of one party dominance में है, देख चुके थे कांग्रेस डोमिनेंट की थी कैसे first three by election, first three elections में। फिर देखे थे क्या कि कांग्रेस कॉलिशन थी कैसे कैसे, तो सो, सोशल और आइडियोलॉजिकल कॉलिशन थी। अब हम लोग देखेंगे क्या कि tolerance and management of factions. क्या tolerance and management of factions, तो फैक्शंस क्या है सर, सबसे पहले तो ये बताओ। तो देखो फैक्शंस क्या है कि different ideologies within the Congress जो होंगे वो फैक्शंस कहेंगे, फैक्शंस कहेंगे। मीन्स मान लो एक कांग्रेस है, तो बताया ना कांग्रेस कोलिशन था बहुत सारे आइडियोलॉजीज ग्रुप का, तो जो, जो डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप्स इनके अंदर हो जाएंगे, मान लो कुछ कुछ ग्रुप्स ऐसे हो गए, तो इस टाइप के ग्रुप्स को बोलेंगे फैक्शंस। तो भाई इतने ग्रुप्स, आजकल तो एक फैमिली में कोई थोड़ा क्रिटिसाइज करते तो एक दूसरे को मार बैठेंगे, लोगों में टॉलरेंस ही नहीं है ना, सब महान है अपने आप को महान गिनाने में। कांग्रेस कैसे बच गई थी और वो भी डोमिनेट कर रही थी, यही तो है कि tolerance and management of factions. कितनी टफ काम होती थी इसको टॉलरेट करना और मैनेज भी करना। मान लो एक परिवार में चार मेंबर्स है, चारों अलग अलग आइडियोलॉजी के हैं, झगड़ा हो जाएगा, फिर आपस में बात ही नहीं होगी कभी। और ये तो पार्टी बची भी रही थी और डोमिनेट भी कर रही थी। तो सबसे पहला तो इसका रीजन ही था क्या, नेचर ऑफ कॉलिशन बताया था, नेचर ऑफ क्या, कॉलिशन, कॉलिशन। इससे होता क्या था ना कि सबकी सुना जाता था, तो सबकी सुना जाता था ना, तो कांग्रेस क्या होता था कि कभी भी एक्सट्रीम स्टैंड कुछ नहीं ले, लेती थी, एक्सट्रीम डिसीजन या स्टैंड नहीं लेती थी। तो अपोजिशन के लिए समझ में नहीं आता था, जो भी कहते थे ऑलरेडी कांग्रेस में वो विचारधारा वाले लोग थे। भाई मान लो सारे आइडियोलॉजीज वाले हैं, तो ऑलरेडी मान लो वहां पे थे लोग, कोई नया पार्टी बनाए तो या विरोध करे तो, तो इस ये क्या हो गया ना, ये इतने सारे जो आइडियोलॉजीज तो कांग्रेस के स्ट्रेंथ बन गया, स्ट्रेंथ बन गया। जो पॉलिसी की बात अपोजिशन करे ऑलरेडी कांग्रेस में वो थे। और उसका एग्जाम्पल देखना एक्सट्रीम स्टैंड का, आज भी कांग्रेस का कुछ भी स्टैंड, जैसे आर्टिकल 370 बीजेपी कंप्लीट कहती थी कि भाई हम इसे हटा देंगे, कांग्रेस अब जब बीजेपी हटा दी, हट गया एनडीए गवर्नमेंट जब थी, थी तो कांग्रेस ना खुल करके विरोध कर पाए ना खुल करके सपोर्ट कर पाए। कांग्रेस की आज भी यही स्टैंड है, एक्सट्रीम किसी वो मॉडरेट बोल सकते हो पाथ लेती है हर चीज में, किसी भी इशू पे आप देख लेना।
तो ये थी कांग्रेस की स्टैंड। अभी देखो आज भले लोग बोलता है कि इसीलिए बीजेपी राइज कर रही है कि खुला बोलती है, उनकी उसकी स्टैंड क्लियर है, वो वैसे जी का स्टैंड क्लियर है, मुस्लिम को <coughs> करेंगे सपोर्ट। लेकिन क्या है कि उस समय यही इसकी स्ट्रेंथ थी। फर्स्ट चीज तो ये था। दूसरी चीज इनमें था टॉलरेंस पावर, वही बता रहा हूं। टॉलरेंट मीन्स ये नहीं था कि भाई कोई भी क्रिटिसाइज कर दिया मार बैठे, खास करके विरोधियों को भी रेस्पेक्ट उसमें दी जाती थी। यहाँ तक कि जवाहरलाल नेहरू इतने बड़े पर्सनालिटी, और अपोजिशन का एक एग्जाम्पल देता रहा हूँ, अटल बिहारी वाजपेयी संसद में तगड़ा क्रिटिसाइज करते थे, यंग लड़का, कभी बुरा नहीं माना जाता था। तो दूसरी थी कि तो अपने फैक्शंस में क्यों बुरा मानेंगे, अपने में लोग क्या करते थे, तो क्या होता कि इंटरनल डिफरेंसेज और एम्बिशंस को ना, इंटरनल डिफरेंसेज और एम्बिशंस सबका अलग अलग था भाई, एम्बिशन सबका अलग अलग था सारे ग्रुप का, तो ये सबको टॉलरेट किया जाता था। जैसे मान लो कोई ग्रुप है, तो मान लो कोई स्टेट कांग्रेस का बनाना है तो वहाँ का हेड बना दिया मान लो किसी ग्रुप को, मान लो गुजरात का स्टेट, उस समय गुजरात था नहीं, मान लो मैं एग्जांपल दे रहा हूँ, मान लो ए को बना दिया, अब बी वाला गुस्सा है तो चलो भाई ठीक है, चलो महाराष्ट्र का बी को बना दिया, सी ग्रुप <laughs> गुस्सा है बिहार को सी का बना दिया। तो देखो सब मिलकर के पार्टी को मजबूत करेंगे कि नहीं करेंगे। और लीडर चूंकि सेंट्रल लीडर स्ट्रांग था, सब मिलकर के नेहरू जी को सुनते थे, स्ट्रॉन्ग करते थे। तो इस कारण से कांग्रेस में क्या ऐसे होता था, tolerance management, tolerance and management of factions. और उसी का एग्जाम्पल ये था कि इतनी स्ट्रॉन्ग हो रहा था। और देखना एक बहुत बढ़िया फोटोज दिखाया गया है क्या कि पेज नंबर किसमें, पेज नंबर आपके फोर्टीज में, कि एक कांग्रेस मान लो यहाँ मेन लीडर हैं तो कितने लोग टिकट के लाइन में खड़े हैं, रस्सी को खींच रहे हैं। तो ये था कांग्रेस का क्या इंटरनल मैनेजमेंट और फिक्शंस। और उसका हुआ क्या, अब बताया कि मेनली इस टाइम अपोजिशन तो बिल्कुल ना के बराबर थी, तो जो ये फिक्शंस वाले थे ना, आपस में एक ग्रुप बनाए हुए थे, यही एक दूसरे को क्रिटिसाइज कर लेते थे, एक दूसरे को कमियां ढूंढ रहे थे ताकि ये नीचे जाए हम ऊपर जाए। तो फर्स्ट से डिकेड में खास करके कांग्रेस वाले ने देश में <laughs> रूलिंग, रूलिंग पार्टी और अपोजिशन दोनों का काम किया। बता रहा हूं क्यों किया। तो फर्स्ट डिकेड में क्या किए, first phase of Indian politics भी बोल सकते हो, रूलिंग प्लस अपोजिशन दोनों काम इन्हीं लोगों ने किया। तो डेमोक्रेसी बचाने में इन फिक्शन, ये जो ग्रुप थे कांग्रेस के अंदर, इनकी भी बड़ी इंपॉर्टेंट रोल रही। उसका परफेक्ट एग्जाम्पल सोच सकते हो कि इंडिया क्या नेहरू जी का दामाद थे ना, नेहरू जी का दामाद फिरोज गांधी थे, सो जो नेहरू जी की फाइनेंस मिनिस्टर को रिजाइन मारना पड़ा था, और नेहरू जी का दामाद ही जो थे फिरोज गांधी, फिरोज गांधी वो स्कैम शेयर मार्केट में गड़बड़ी चल रही थी। इस स्कैम को सबसे पहले सोचो कि उन्हीं के संसद में उन्हीं का दामाद, उन्हीं के पार्टी का लीडर फिरोज गांधी उठाए थे और नेहरू जी की फाइनेंस मिनिस्टर को रिजाइन मारना पड़ा था। कितना परफेक्ट एग्जाम्पल है भाई, कांग्रेस की ही है, रूलिंग अपोजिशन दोनों का काम करेंगे। आज ऐसा पॉसिबल होता है क्या? क्योंकि आज लोगों के दिल नहीं है, थोड़ा सा विरोध बोल देंगे पार्टी से बाहर कर देंगे। तो कांग्रेस का क्रिटिकल रोल, कोई बोले कि कांग्रेस अपोजिशन का काम कैसे करती थी, मान लो क्वेश्चन आ जाए लिखना तो ऐसे लिखना, क्योंकि उस समय अपोजिशन नहीं थी, within the Congress in different different group से थे, तो एक दूसरे को क्रिटिसाइज खुद करते थे ताकि क्या हो, गलत काम यदि वो कर रहे हैं तो उनको क्या हो, उनको पहचाना जाए। और उसका परफेक्ट एग्जाम्पल फिरोज गांधी खुद के गवर्नमेंट में स्कैम क्या कर दिए थे, बाहर लाए थे, फाइनेंस मिनिस्टर को रिजाइन मारना पड़ा था। ये था कांग्रेस का tolerance and management of factions, tolerance and management of factions ये था। तो इस तरह से करते थे। छोटा सा टॉपिक है। अब एक टॉपिक और हम देखते हैं, वो क्या है, इमरजेंस ऑफ अपोजिशन। अगला टॉपिक आपके पास है क्या, emergence of opposition, emergence of opposition, emergence of opposition, emergence of of opposition. बोलो देखो वन पार्टी डोमिनेंस भले था, लेकिन बताया था ना कि उस समय भी कि 1952 से 62 तक भी ऐसा नहीं था, अपोजिशन थे, छोटे छोटे थे, छोटे छोटे पॉकेट्स में थे। जैसे सोशलिस्ट पार्टी था, सोशलिस्ट पार्टी लेफ्ट का लोग थे ही, लेफ्ट लोग बताया था, ये लोग तो एक स्टेट में गवर्नमेंट भी बना दिए थे ना सीपीआई के नेतृत्व में। कौन सा स्टेट था? केरला, नंबूदरीपाद, जिसकी गवर्नमेंट को डिसमिस कर दिए थे। साउथ में चलोगे तो स्वतंत्र पार्टी भी था, स्वतंत्र पार्टी भी थे, कुछ कुछ इंडिपेंडेंट भी थे। तो देखो <coughs> जैसे जयप्रकाश नारायण पॉलिटिक्स में भले भाग नहीं, पार्टिसिपेट नहीं करते थे, लेकिन इंडिपेंडेंस थे। तो ऐसा नहीं था उस समय क्या था, इंडिपेंडेंस के टाइम में भी छोटी छोटी पार्टियां थी, जैसे सोशल, सोशलिस्ट पार्टी भले इलेक्शन में सब सफलता इसको नहीं मिला था, लेकिन ऑल इंडिया में लगभग जगह पे इसके कार्यकर्ता थे, पार्टी ऑफिस पार्टी वर्कर्स थे। अब देखो क्या रहेगा, तो बताया कि जैसे उस समय हमारे देश का कल्चर भी था ना कि अपोजिशन वाले को भी रिस्पेक्ट किया जाता था या दुश्मन नहीं माना जाता था। उसका बेस्ट एग्जाम्पल क्या है कि जब इंटरिम गवर्नमेंट <coughs> बना, इंटरिम गवर्नमेंट बताया था कब बना, <coughs> जो या उसी को बोल सकते हो कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली जब बाद में बना, ठीक, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने पे काम कर रहे थे, थे लोग, तो देखना कि उसी में बी आर अंबेडकर, सीधा सीधी कांग्रेस के अपोजिट आइडियोलॉजी वाले लोग, इनको भी रखा गया। और एक कितने महान थे गांधी जी, बताता हूँ एक एग्जाम्पल कि जब कैबिनेट बन रहा था ना मंत्रिमंडल, तो गांधी और सरदार वल्लभ भाई, सॉरी नेहरू और सरदार वल्लभ भाई पटेल दोनों गांधी जी से मिलने गए। और गांधी जी की वो बोल सकते हो पावर था कि एक तरफ पैर के नेहरू बैठते थे, दूसरे तरफ सरदार पटेल। तो पूछे कि कैबिनेट बना लिया, तो हाँ बापू बना लिए। बोले भीम, भीमराव अंबेडकर कैबिनेट में है, तो ये लोग दोनों चुपचाप हो गए, क्योंकि भीमराव अंबेडकर कांग्रेस के आइडियोलॉजी से सीधे डिफर करते थे। पूरे आप फ्रीडम स्ट्रगल बताऊंगा तो बताऊंगा। चुप हो गए तो गांधी समझ गए अंबेडकर नहीं है। बोले कि दलित समाज जैसे जगजीवन राम को रख लिए है ना, बिहार का नेता थे, जिनकी बेटी मीरा कुमार जो फर्स्ट फीमेल लोकसभा की चेयरमैन थी, प्रेसिडेंट का चुनाव भी लड़ी इस बार, जो हमारी फीमेल के खिलाफ थी मीरा कुमारी थी, ये तो वो लड़ी। तो नहीं सॉरी इस बार तो, तो जसवंत सिन्हा थे, इसके पिछले बार, इसके पिछले बार मीरा कुमारी जो चुनाव लड़ी उन्हीं के पिताजी जगजीवन राम फ्रीडम फाइटर भी थे। तो बोले इन लोगों ने कि उनको रख लिया हूं। गांधी जी ने बहुत बढ़िया जवाब दिया, बोला ऐसा है ना कि भीमराव अंबेडकर से बड़ा कानून का ज्ञाता इस देश में कोई नहीं है, और उसे यदि कैबिनेट में नहीं रखे, मीन्स मंत्री नहीं बनाए, तो इससे अंबेडकर को लॉस नहीं है, इससे देश का लॉस है। समझ रहे हो? कहने का मतलब यह है कि उस समय डिफरेंस ऑफ ओपिनियन को भी बहुत रिस्पेक्ट की जाती थी। उसका एग्जाम्पल बताया, भी-, भीमराव अंबेडकर भी थे, प्लस में श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जिनका बिल्कुल अलग स्टैंड था, बताऊंगा। श्यामा प्रसाद मुखर्जी भी इंटरिम गवर्नमेंट में मंत्री थे, इनके थे, कॉन्स्टिट्यूशन बनाने में भी थे, कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली में थे। प्लस में जयप्रकाश नारायण को भी, जेपी को भी, जयप्रकाश नारायण को भी इनविटेशन दिया था नेहरू जी ने, आइए आप भी सरकार में रहिए। उस वो बोले हमें पॉलिटिक्स नहीं चाहिए, हम नहीं करेंगे। तो ये उस समय की अपोजिशन की थी, अपोजिशन को रिस्पेक्ट किया जाता था, और इस कारण से इन छोटे-छोटे पार्टियों का इतना क्रिटिकल रोल रहा कि आज देखना जो डेमोक्रेसी मजबूत हुई है, इनकी रोल थी कि भले सीट कम जीत रहे थे लेकिन गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहे थे। गवर्नमेंट को डर था कि छोटी-मोटी इशूज भी लेकर के उठा देंगे तो पब्लिक के सामने इशू चला जाएगा, बेइज्जती हो जाएगा। उससे तो और छोड़ो, आज की जो पार्टीज है ना मैक्सिमम, वो क्या है, आज की पार्टीज तो मैक्सिमम उनकी रूट्स ही 1950 वाली पार्टियों से है। बेस्ट एग्जांपल बीजेपी, अरे श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने पहले जनसंघ, जनसंघ से ही तो हैं लोग, जनसंघ वही तो है ना, वहीं से तो बीजेपी जाके चल करके जनता पार्टी मर्ज हुई, फिर अलग से पार्टी बनाया गया भारतीय जनता पार्टी। दूसरी चीज है, आज देखना सोशलिस्ट पार्टी जब डिटेल बताऊंगा तो भी बताऊंगा कि जितनी है आज आरजेडी लालू यादव वाली, जदयू नीतीश कुमार वाली, मुलायम सिंह की समाजवादी पार्टी, जेडीएस कर्नाटका वाली, जनता दल सेकुलर, ये सब का तो सोशलिस्ट पार्टी में जड़ था। ये भी उस समय अपोजिशन में ही थी, 1948 के बाद बताऊंगा अपोजिशन में ही थी। तो उस समय अपोजिशन का ये किया जाता था, रिस्पेक्ट किया जाता था। एक बार और हमें घटना, एक घटना याद आ रहा है कि जवाहरलाल नेहरू एक <clears throat> बहुत बड़े होटल बनाते थे, 5 स्टार होटल, बिल आया पार्लियामेंट में, वाजपेयी जी अड़ गए, बहुत तगड़ा क्रिटिसाइज किए और बोले कि देश को होटल नहीं पहले अस्पताल की ज़रूरत है। नेहरू जी ने तर्क दिया कि होटल पहले बना देंगे, उससे टूरिस्ट आएंगे या लोग रहेंगे और हमारे उससे फ़ायदा होगा, फिर हॉस्पिटल बनाएंगे। बाद में उस होटल से फ़ायदा ही नहीं हुआ कि उसका पैसा हॉस्पिटल में लगे। तो लोग तगड़ी क्रिटिसाइज करते थे और उस समय लोग बुरा नहीं मानता था। या अटल बिहारी वाजपेयी की जीवनी में लिखा हुआ है कि नेहरू जी तो कभी कभी बैठा दे, बैठो, आजकल तो ऐसे बैठा देगा तो वो हल्ला करने लगेंगे। आजकल कहाँ ऐसा पॉसिबल है? आजकल तो बहुत सारे अपोजिशन का माइक भी बंद कर दिया जाता है, मार्शल से उठवा करके फेंकवा दो सब। ये तो संसद के अंदर, संसद के बाहर तो सो बोलो ही मत। वो लोग क्या करते थे, वो लोग तो अपने आप को ये करते थे ना, मीन्स वो लोग तो दुश्मन ही समझ लेते थे। तो ये हमारा क्या सोच सकते हो कि हम देखते हैं कि कांग्रेस में उस समय टॉलरेंस थी, बिल्कुल टॉलरेंस थी, लेकिन बाद के दिनों में, बाद के दिनों में क्या हुआ कि बाद के दिनों में यही डोमिनेंस खत्म हो गई। किसकी? टॉलरेंस खत्म हो गई। किसकी? कांग्रेस की। क्यों टॉलरेंस खत्म हो गई? तो एक तो देखना कि सेंट्रल लीडर कोई ऐसा स्ट्रांग आया नहीं, बड़े दिल वाले नेहरू जी जैसा। तो विद इन द कांग्रेस भी देखना कि जैसे लाल बहादुर शास्त्री को जब <coughs> बनाया गया प्राइम मिनिस्टर, तो लोग बोलता है कि पार्टीज में ही नहीं सपोर्ट करते थे उनकी, क्योंकि वो बहुत साधारण घर से लोग थे और साधारण सी पर्सनालिटी, तो पार्टी नहीं सपोर्ट करती। पार्टी में टॉलरेंस क्या हो गई, खत्म हो गई। तो पार्टीज के बाहर भी, भी कुछ लोग क्या चले गए, अपोजिशन बन गए। जैसे उसका बेस्ट एग्जांपल <coughs> 1948 में सोशलिस्ट पार्टी जो कांग्रेस के अंदर होती थी, बाहर जाकर के क्या बनाई, अपोजिशन का काम करने लगी। कुछ लीडर भी चले जाएंगे आगे चल करके, जब चैप्टर 5 पढ़ाऊंगा तो बताऊंगा, एक बहुत बड़े लीडर थे Morarji Desai, first non Congress Congressian prime minister, Congress के ही तो थे। तो जब टॉलरेंस खत्म हो गई, मीन्स आप विरोध किए तो पार्टी के बाहर जाइए, तो धीरे धीरे अपोजिशन क्या होने लगेगा, स्ट्रांग होते रहने लगेगा। क्योंकि जो अपोजिशन मान लो पहले बोले तो कि पहले अपोजिशन करे तो क्या करे, जो पॉलिसीज बनाता था ऑलरेडी कांग्रेस के पास वो पॉलिसी होती थी, जो चीज़ें बोलता था कांग्रेस उसमें तैयार पहले से होती थी, उसके पास वो ग्रुप था इस कांग्रेस में।
तो कर नहीं पाते थे कुछ सोच करके भी। तो क्या रहा, तो धीरे धीरे जब कांग्रेस में मीन्स टॉलरेंस खत्म हो गई, मैनेजमेंट वीक पड़ गया, तो अपोजिशन वाले भी स्ट्रोंग हो गए कि इनको, इनकी पार्टी, मान लो आपका घर टूटेगा तो पड़ोसी तो मजा लेगा ना, पड़ोसी मजबूत होगा। तो ये बात हुई कांग्रेस इनकी क्या होगी, डोमिनेंस मजबूत हो, डोमिनेंस खत्म हुई, तो धीरे धीरे अपोजिशन वाले उठने लगे। और डिटेल अपोजिशन कैसे उठे, कांग्रेस की वीक स्थिति कैसे हो गई और फिर रिस्टोर कांग्रेस को कैसे करना पड़ा, वो प्रोसेस बताऊंगा आपका चैप्टर नंबर फाइव जब आपका है रिस्टोरेशन ऑफ कांग्रेस। तो इस चैप्टर में यहीं तक है। हाँ, छोटी छोटी चीज़ें और है जो बताऊंगा, अभी ख़त्म नहीं हुआ है। जैसे एक आपका चैप्टर के लास्ट में क्या है, चैप्टर के लास्ट में है कि देखना एक लीडर का नाम है श्यामा प्रसाद मुखर्जी। श्यामा प्रसाद मुखर्जी 1901 से 1953, अभी बता दिया बहुत चीज़ें। श्यामा प्रसाद मुखर्जी 1901 से 53, देखो आपके बुक में ही है, क्या है लिखा हुआ, सो देखो भारतीय जनसंघ यही बनाए थे जिसका रूट आज बीजेपी है, इसलिए देखना भारतीय जनसंघ, भारतीय जनसंघ, जनसंघ। और देखना बीजेपी वाले लोग कितनी इज्जत इनकी करते हैं, क्योंकि ये रूट थे और ये इनकी गवर्नमेंट से क्या सीधे पाकिस्तान को लेकर के डिफरेंसेस था, पाकिस्तान के पॉलिसीज को लेकर के गवर्नमेंट कैसे टैकल करे, जे एंड के को लिबर्टी देने में जैसे था ना 370, 35A, तो जे एंड के को जम्मू कश्मीर को स्पेशल स्टेटस देने के बिल्कुल खिलाफ थे। इसी से अलग होकर के पार्टी बनाए थे कौन, जनसंघ। और इसी जनसंघ पार्टी ने जम्मू कश्मीर में जाकर के एजिटेशन स्टार्ट किया था, आंदोलन स्टार्ट किया था, क्या कि स्पेशल स्टेटस जम्मू कश्मीर को नहीं दो। इनको वहीं पे मतलब बोल सकते हो कैद किया गया, जेल किया गया बोल सकते हो जेल में, और वहीं पे इनकी डेथ हो गई थी, वहीं पे इनकी डेथ हो गई थी। इसलिए देखना बीजेपी वाले लोग या जो भी उस आइडियोलॉजी के सपोर्टर है बोलेंगे जहां शहीद हुए, हुए मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है। देखना बिल्कुल बोलेंगे जहां शहीद हुए मुखर्जी वो कश्मीर हमारा है, क्योंकि यहीं पे ही गए थे आंदोलन करने जम्मू कश्मीर में और वहीं पे इनकी डेथ हो गई थी, कस्टडी में लिया, क्या किया। और आज तक पोस्टमार्टम भी सबसे बड़ी दुर्भाग्य वाली बात है, ऐसे लोग की पोस्टमार्टम नहीं करवाते थे। दिक्कत तो है उस समय की जो पार्टीज थी, दिक्कत तो है, करवाना चाहिए था। ये थे हमारे श्यामा प्रसाद मुखर्जी। एक छोटा सा टॉपिक और आपके पास है, ठीक है, एक छोटा सा टॉपिक आपके पास है। हाँ, थोड़ा सा इनके बारे में और ये बता, ये तो बता चुका हूँ ऑलरेडी कि कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली के भी मेंबर थे, मीन जहाँ पे संविधान बन रहा था उसके मेंबर थे। और दूसरा क्या थे, तो दूसरा देखना, ये फर्स्ट लोकसभा में भी ये चुन करके आए थे, फर्स्ट लोकसभा के मेंबर भी थे, मीन्स 1952 के एमपी बन करके आए थे। कर्मठ लोग थे। जब कभी भी डिबेट देखना तो एक टास्क दिया गया था कि जो जो कॉन्स्टिट्यूशन बनाने के मेंबर थे कि कुछ आप होमवर्क करके आए, तो पता चला श्यामा प्रसाद मुखर्जी ही एकमात्र ऐसे लीडर थे जो होमवर्क करके आए थे कि क्या होना चाहिए था। तो पड़ा हुआ है, जिसको टाइम मिले वो कभी, बहुत अच्छा दस सीरीज है कॉन्स्टिट्यूशन पे, तो आप देख सकते हो, उससे बहुत चीज़ें आपके क्लियर हो जाएगी कि आज का इंडियन पॉलिटिक्स है क्या। तो ये रहा एक लेक्चर और इसमें लगेगा छोटा सा लेक्चर, क्योंकि लेक्चर बड़ा हो जाएगा, जिसमें कुछ पॉलिटिकल पार्टीज बताऊंगा, जैसे स्वतंत्र पार्टी, सोशलिस्ट पार्टी, थोड़ा सा छूटा हुआ, ये दोनों बताऊंगा, फिर आपका चैप्टर हो जाएगा खत्म। <coughs> तो लेक्चर को आज यहीं तक रखते हैं। आज हमने देखा दो चीज़ें, क्या tolerance and management of factions कैसे, मीन्स कांग्रेस के अंदर जो ग्रुप्स होती थी उसको कांग्रेस कैसे मैनेज करती थी, उसमें बड़ा दिल होता था, लोग मैनेज कर लेते थे। बाकी चीज़ें ये क्या है, जैसे ही वो दिक्कत हुई तो फिर डोमिने क्या हो जाएगा, इमरजेंस ऑफ अपोजिशन, अपोजिशन वाले लोग स्ट्रॉन्ग होने लगे। धीरे धीरे देखेंगे अगले चैप्टर में, चैप्टर नंबर फाइव में कांग्रेस की सिचुएशन ख़राब कैसे हो, होने लगी है। तो यहीं तक आज रखते हैं लेक्चर को। फिर से same request, like subscribe and share करते रहें। Thank.